पिछली वीडियो में हमने कॉलर निक का कटिंग देखा था पूरे चार्ट के साथ अपडेट्स के साथ बहुत ही परफेक्ट तरीके से बताया है अगर आपने कटिंग वीडियो नहीं देखा तो जरूर देखिएगा लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगी और आज के वी क्रेट्व फाशन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है यहां पर मैंने फ्रंट पैटर्न को बीच में फोर्ड करके एक लाइन बनाई है जैसे आपने अभी देखा अब यह जो सेंटर लाइन है इसे हम चौक से डार्क करतेंगे यहां पर हमें प्लैकेट के लिए कट देना है यह जो कट है यह हम 6 से 7 इंच पर लगा सकते है तो मैंने 6 इंच पर मार्क किया है और यहां पर 1 इंच इस तरह से चोड़ा हमें मार्क करना है यह बस 1 इंच ही करना है अब यहां से इस तरह से तिकोन बना दीजिएगा और पस इसी के उपर हमें कट लगाना है तो फिर उसके बाद यह सामने ड्रॉ किया था वैसे मैंने कट दिया है तो यह बीच कटिकोंड कुछ इस तरह से दिखेगा अब हम इसके उपर प्लाकेट की पटिया जोड़ेंगे पटिया बनाने के लिए मैंने यहाँ पर यह लगभग तीनी चोड़ी पटिया ले ली है और इनकी लंबाई जो है वो लगभग 10 या 11 इस तक आप रख सकते हो ऐसी मैंने दो सेम पटिया काटी है दोनों साइड के लिए अब हम इसको जोड़ेंगे तो यह कुर्ति की सीधी साइड उपर की तरफ है और पटि को मैंने नीचे की तरफ डाल दिया है जैसे आप देख पा रहे हो और यहाँ से हमें नीचे तक सिलाई लगा कर पटि को जोड़ना है तो इस कट तक हमें सिलाई लगानी है जो हमने तिकोन में कट लगाया था वहां तक तो यहाँ पर हम सिलाई को शुरू करेंगे सिलाई margin जो है वो quartering से थोड़ असा जादा रखा है आधा इनसे कम है और quartering से जादा तो यहाँ तक मैंने सिलाई लगा दी सिलाई लगाने के बाद पट्टी को बाहर के तरफ निकाल देंगी और इसे हमें यहाँ पर पलट कर सिलाई लगाने है तो एक बाद देखिएगा सिलाई margin को इस तरह से पट्टी के और मोडा है मैंने और नाख्वन से थोड़ा सा प्रेस कर दीजेगा और यह दिखिए यहाँ यहाँ तक हमने सिलाई लगाई थी अब इस पट्टी को यहाँ से अंदर की तरफ मोडेंगे लगभग आधा इंच तक और फिर इसे इस तरह से मोड़ देंगे अब मोडने के बाद लगभग इसकी चोड़ाई जो है वो एक इंच तक होनी चाहिए जैसे कि मेरी आ रही है अब यहाँ पर मैं उपर से टॉप स्टीच लगाऊंगी तो यह जो टॉप स्टीच है यह हम नीचे तक लेके जाएंगे तो यहाँ पर कट है तो यहाँ तक हम सिलाई को लेके जाएंगे मतलब कट के नीचे लगभग आधा से एक इंच आप लेके जा सकते हो तो यह सिलाई मेंने लगा दी अब धागे को हम तोड़ देंगे अब यहाँ पर जो यह पट्टी रेडी है तो इस तरह से यह दिखेगी अब एक्स्ट्रा की पट्टी को कट कर दे उसका कोई काम नहीं है अब हम दूसरे और भी पट्टी लगाएंगे तो इसे यह बीच बीच में ना आए इसलिए इसको मैं यहाँ पर पिन लगा दूँगी ताकि यह दूसरी पट्टी जोड़ते टाइम बीच में ना आए अब दूसरी पट्टी लिए है जो सेम है तेनी चोड़ी और लगबक ग्यारा इंच लंबी इसे मैंने नीचे की तरफ रख दिया है क्योंकि कुर्टी की सीधी साइड उपर की तरफ है और इसे हम सिलाई लगा के उपर की तरफ पलटेंगे तो यहाँ पर भी उतना ही मार्जन रखा है कौटर इंच से ज़ादा और आधा इंच से कम तो यह भी हम यह दिखिए यह तिकोन आपको दिख रहा है तो यहाँ तक हम सिलाई लगाएंगे इसके नीचे नहीं जाना सिलाई मेरी लग चुकी है और बस मैं यहाँ पर धागे को तोड़ दोगी अब इस पट्टी को हम उपर की तरफ निकाल देंगे तो यह कुछ इस तरह से दिखेगी अब यहाँ पर भी पट्टी के और मोड कर इसे नाखों से थोड़ा सा प्रेस कीजिएगा और सेम तरके से जैसे हमने पहले पट्टी को मोडा था सेम तरके से इसे भी यहाँ से मोड कर इसके उपर रख देंगे तो सिलाइ मार्जी जो है वो बीच में आना चाहिए अब यहाँ पर हम किनारे से सिलाइ लगाएंगे इसकी चोड़ाई भी एक इंची होगी तो बस मैं किनारे से सिलाइ लगा रही हूँ अब देखिए यहाँ पर हमें रुकना है तो यहाँ पर यह जो कट है हमारा वही तक हम सिलाई को लगाएंगे और उसके बात देखेंगे क्या करना है तो बस उसी निशान तक मैं आ गई हूँ उसी कट तक और अब हम धागी को तोड़ देंगे तो यहाँ पर एक बात दिखा देती हूँ मैं आपको कैसी सिलाई लगी है तो इस पट्टी को मैंने पिन से खोल दिया अब आप देख सकते हो इस तरह से यहाँ पर सिलाई लगी है जो तिकोन है उसे मेरे नीचे की तरफ मोड़ कर उसके उपर इस पट्टी को रख दिया और उसके उपर इस पट्टी को रख दिया तो इस तरह से एक के नीचे एक ये चीज़े आनी चाहिए अब यहाँ पर मैं एक पिन लगा दूँगी ताकि सिलाई लगाते टाइम ये इधर उधर ना हो और यहाँ पर हमें सिलाई लगाने हैं तो ये देख सकते हो आप तो यहाँ से मैं सिलाई को शुरू करूँगी पर देखेंगे सारी पट्टिया एक के नीचे एक है या नहीं और फिर सिलाई को शुरू करेंगे अब यहाँ पर नीचे आप एकदम सिंपल भी रख सकते हो या फिर आप इस तरह से डबल ट्रांगल करके यहाँ पर पट्टि को फोल्ट कर सकते हो ताकि नीचे की तरफ को ना बन जाए अगर आप प्लेन आड़ा रखना चाहते हो तो पर सिंपल इपट्टि को फोल्ट कीज़ेगा अंदर की तरफ और सिलाई लगा दीज़ेगा नीचे वाली पट्टि का एंड़ पोंट देखेंगे तो यहाँ पर हम मार्किग करेंगे नीचे की पट्टि जहाँ पर खतम होती है उसके आधा इंच उपर एक मार्किया है और उसके एंड़ पोंट पर अब बस यहीं पर हमें सिलाई को खतम करना है तो नीचे वाली मार्किंग की तरफ आ गये हैं और वहां से इसको गुमाके इस तरह से सिलाय लगाएंगे और फिर इसको उपर लेके किनारे से उपर लेंगे और यहां पर खतब करेंगे तो इस तरह से यह box बना है यह जो box है यहाँ पर मैंने यह लगबग आधा इंच खड़ बॉक्स पनाया है आप कौर्टर इंच का भी बॉक्स पना सकते हो और इसका फिनिशिंग आप देख सकते हो पट्टी बहुत ही सरल तरीके से और फिनिशिंग के साथ बैठे है अब इस पट्टी को इस दुसरी के उपर अच्छे से रखेंगे और नेक वाली साइड में जो एक्स्ट्रा की पट्टी है उसे कट करेंगे गोलाय में पट्टी को इस दुसरी के उपर अच्छे से रखना है और फिर कट करना है तो यह हमारा कट हो चुका और यह front pattern अभी हमारा ready हो गया है तो placket भी बड़े finishing के साथ और आसानी से लग गए अब यह सेधी side इसके उपर की तरफ है इसके उपर मैंने back को रख दिया यह हमारा back pattern है अब जैसे कि आप देख पा रहे हो गले की चोड़ाई front की कम है और back की जादा है तो यहाँ पर घबराने की, confused होने की कोई बात नहीं बस दोनों को, दोनों shoulder pattern को इस दूसर के उपर रखते तो दोनों की चोड़ाई same रहेगी यहाँ से सिलाई लगाएंगे same यहाँ पर भी करिये और यहाँ पर shoulder की सिलाई लगाएं दोनों तरफ सिलाई मेने लगा दी है और अब हम इसको खोल देंगे तो यह अंदर की तरफ इसकी सीधी साइड आ गई अब इसको इस तरह से पकड़ना है बिलकुल और यहाँ पर रखते गले को बिलकुल भी खीचना नहीं है बस एक दूसरे के उपर एकदम बराबर से रखेंगे ताकि हम जो collar का नाप लेंगे वो एकदम correct आए अब यहाँ पर जहां से हम सिलाई लगाएंगे वो गोलाई मेने निकाल दी और उस गोलाई के उपर से हम नापेंगे कि हमारे collar का नाप कितना आएगा तो यहाँ पर मेरी collar का नाप आ रहा है साड़े आठ इंच अगर आपकी एक लाइम भी आगे या पीछे हो रही है तो आपको बराबर से पकड़ना है अब यहाँ पर मैंने यह collar का पेस्टिंग पेपर लिया है और यहाँ पर जितना मेरा आया था नाप गले की गोलाईगा साड़े आठ इंच उतना मेंने किया है मार्के अब साड़े आठ इंच के 3 equal parts करेंगे मतलब 3 समान भाग करेंगे यानि कि आप साड़े आठ को 3 से भागेंगे तो भी 3 समान भाग निकल के आएगे तो मेरा लगभग लगभग पौने 3 नहीं चाया है 3 equal parts के एगे अब यहाँ पर इस तरह से मैंने line बना दी अब यहाँ से सभी sizes में आप 3, 4, 3 उपर के तरप ले यहाँ से बस quartering से थोड़ा सा कम उपर लेना है और यहाँ से हमें गोलाई देनी है हाँ से भी दे सकते हो या फिर आपके पास pattern scale वगरा है तो उससे भी आप shape दे सकते हो तो बस मैंने हाँ से ही दिया अब यहाँ पर color की चोड़ाई मैं एक इच रख रहे हूं तो एक एक इंच पर मैं इस तरह से mark करती जाओंगी जो हमारी नीचे की तरफ की curve line है उसे बरावर से रखते हुए एक एक इंच पर mark किया है और यहाँ पर shape दे दिया अब यहाँ पर फिर से एक बार नापेंगी साड़े आठ इंच क्योंकि हमने जो गोलाई दी होती है उसके कारण यह बढ़ जाता है थोड़ा सा एक point तो हमें बस बरावर से साड़े आठ इंच पर mark करना है यह मैंने कर दिया अब यहाँ से हम 90 degrees एंगल में उपर की तरफ line बनाएंगी इस तरह के से और यहाँ से गोलाई देंगी तो हो गया हमारा color का marking अब इसका cutting करेंगे cutting करते time यह जो fusing paper होता है वो उपर नीचे होता है इसलिए मैंने pinch लगा दिये हैं ताकि यह हिले नहीं और एकदम बरावर से cutting हो आप चाहो तो छोटी-छोटी clips भी लगा कर ले सकते हो दोनों एक साथ जूड़ने के लिए मैंने pinch लगाए है तो color हमारा cutting हो चुका है अब इसे में खोल के दिखाती हूँ तो यह हमारा नीचे वाले यह गले की तरफ चूड़ेगी यह side तो इसलिए मैंने arrow कर दिया और यह दिखो यह इस तरह से बनेगी अब यह color का cutting हो चुका है अब हम इसको कपड़े के उपर रखेंगे कपड़े की पट्टिया color से एक एक इंच जादा रखी है उपर नीचे और side में भी और यहाँ पर जैसा color का shape है वैसे मैंने पट्टियों को cut कर दिया side से भी एक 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 इंच extra रखेंगा अब यह जो उपर की पट्टी है इसे color के उपर fold करेंगे और इस्त्री करके लेंगे ताकि यहाँ पर यह fold बना रहे हैं इस्त्री करने के बाद अब नीचे का कपड़ा आप देख सकते हो तो यहाँ पर हम बस उपर से सिलाई लगाएंगे ताकि नीचे की पट्टी और उपर की पट्टी attach हो जाए तो canvas के उपर सिलाई नहीं जाएगी सिर्फ कपड़े के उपर सिलाई आएगी और canvas को चिपक कर आएगी सिलाई में ने लगा दी है और जो extra का कपड़ा था उसे हम अब cut करेंगे लेते टाइम तो आप extra रखिएगा बाद में cut कर दीजिएगा cutting कर दिया अब देखो यहाँ पर यह खुला रहा है हमारा तो यहाँ पर यह सिलाई लगा के complete करना है क्योंकि शुरू से हमें सिलाई लगाने की तो देखिए यह पूरा इस तरह से दिखेगा यहाँ पर हम top stitch लगाएंगे तो यह देखो यह पट्टी है इस पट्टी के और यह margin इस तरह से दबाना है और उपर से सिलाई लगाने है सिलाई जो है वो canvas की पट्टी के उपर नहीं जाएगी जिस और हमने margin दबाया है उसी पट्टी के उपर सिलाई लगाने है तो देखेगे margin दब गया है अब हमें इसको पलट कर लेंगे अच्छे से पलटना है और चाहो तो आप इसतरी करके ले ताकि यह finishing के साथ बैठे और फिर जो extra का margin है कपड़े का उसे cut करना है क्योंकि अब हमें यह पट्टी गले को जोड़नी है तो इतना margin हमें नहीं रखना बस quarter inch का रखना है तो यह देखिए बस quarter inch का margin रखते हुए मैंने बाके का cut कर दिया और यह इस तरह से ready है अब इस color को हम गले के उपर लगाएंगे तो पहले हम इसको center में fold करेंगे और एक center mark करेंगे ताकि हमें center से color जोड़ना आसान हो अब हम लेंगे हमारा कूर्ति का pattern जो हमने shoulders जोड़ के तयार रखा था इसे भी मैंने इस तरह से fold करके लिया और यहाँ पर एक center notch लगा दिया छोट आसा या फिर आप chalk से भी marking कर सकते हो अब चो center mark हमने किया है वही से हमें color जोड़नी है तो color का center mark और गले का center mark दोनों इक दुस्ते को बराबर रखेंगे तो जैसे आप देख पा रहे हो कूर्ति की सीधी साइड उपर की तरफ है और color को मैंने इस तरह से center में रख दिया अब यहां से हम color को जोड़ना शुरू करेंगे वो पूरा एक साइड इसका cover करेंगे यहां तक से लए लगाएंगे और फिर बचा हुआ आधा हिस्सा जोड़ेंगे तो चलते हैं machine के उपर तो देखिए यह center mark है और यह पूर्ति का center mark दोनों को एक दूसरे के उपर मैंने रख दिया और यहां से हम पहले आधा हिस्सा सिल के लेंगे center से शुरू करना है quarter inch का margin यानि एक डाप की सिलाई अब लेते समय यहां पर यह जो shoulder की सिलाई यह उसे बीच में से खोल दीजिएगा और फिर उसके उपर collar को रख कर सिलाई लगाईएगा ताकि वहां पर जोल ना आए अब मैंने collar के दोनों side में एक एक इंच एक्स्टा छोड़ने को बोला था कपड़ा तो उसका फाइदा यहां पर होता है अगर आपकी collar गलती से थोड़ा सा कम भी पड़ जाती है तो यहां पर हम यह जो एक्स्टा कपड़ा है यह काम करेगा ठीक है तो यहां पर यह बरावर से हो गई है ठीक तो अब हम यहां से सिलाई लगाएगी अगर आपकी color कम पढ़ जाती है तो जो extra का कपड़ा है वो काम आता है यानि बाहर की तरप से सिलाई लगाएंगे तो यहाँ पर यह बरावर से हो रही है तो जहाँ पर यह खतम हो रही है वहाँ से मैं इसको इस तरह से सिलाई लगाएंगी जैसा हमारा shape है और अगर कम पढ़ती है तो कपड़ा जो extra का लिया है एक इंच का वहाँ से गोलाई में सिलाई लगाएंगे अब यह extra का कपड़ा कट कर देंगे क्योंकि अभी इसका काम नहीं है कट करने के बाद यहाँ पर हम छोटे-छोटे notches लगाएंगे इस तरीके से एक तब छोटे-छोटे लगाने हैं सिलाई कट नहीं होने चाहिए तो दो से तिन notches हम लगाएंगे और अब हम इस color को मैं आपको पलट के दिखा दे हूँ अभी तो हमें पलटना नहीं है बस मैं पलट के दिखा रही हूँ यह देखिए इस तरह से इसका finishing आएगा तो अभी मैं इसको फिर से इस तरह से उल्टा कर दूँगी क्यूंकि अभी आदा हिस्सा जोडना बाकि है अभी यह बचा हुआ आदा हिस्सा हम जोड़ेंगे तो आपको क्या करना है अभी यहां से center से गला और color दोनों को पिना खीचे अच्छे से पकड़ते जाना है यह देखिए इस तरह की से और फिर सिलाई जो है वो यहां से शुरू करेंगे यहां से ठीक तो बस दोनों का measurement सही से पकड़ते हुए हमें किनारे तक आना है और वहां से आपको सिलाई को शुरू करना है तो यहां से मैं सिलाई को शुरू कर रही हूँ और ना ही गला खीचना है और ना ही color और यहां पर भी shoulder की सिलाई को बीच में खोल कर मैंने उपर color रखकर सिलाई लगाई है तो यहां पर यह center है center तक मैंने सिलाई लगा दी और कट कर दिया धागी को तो पूरी color जूड़ चुकी है अब इस किनारे की यह गोलाई की सिलाई लगाना बाकी है तो यहां पर भी color एकदम बराबर से हो रही है अगर आपकी जैसे मैंने बताया कम पढ़ रही है color तो आप जो extra का कपड़ा हमने रखा है एक एक इंच का वहां से सिलाई लगा सकते हो गोलाई में हाँ भले वहां पर क्या नुवास नहीं रहेगा लेकिन उतना चल जाएगा थोड़ा बहुत तो गोलाई में मैंने सिलाई लगा दी है और जो extra का कपड़ा है उसे हम कट करेंगे तो यहां पर भी हम दो से तीन नौचेस लगाएंगे जिसे हमने उस साइड में लगाए थे तो यह छोटी छोटी नौचेस में लगा दिये हैं ठीक अब कॉलर पलटने के बाद यहां पर जोल नहीं आएगा ठीक है तो पूरी कॉलर लग चुकी है यह देखिए अब इसको ह अब बस हमें अब टॉप स्टिश लगानी है कॉलर तो हमारी जोट चुकी है तो इस ट्रिक से अगर आप कॉलर लगाते हूं तो आपकी कॉलर अगर कम भी पड़ जाए तो अब हम यहां पर टॉप स्टिश लगाएंगे तो शुरू करते हैं यहां से एक किनारे से दूसरे क नारतिक लगी जाएंगी तो बस बीना खीचे हम यह से लगानी है अगर हम खीचते हैं तो कॉलर का यहां पर जोला सकता है तो बिल्कुल दीरे दीरे करके हम बीना खीचे इस कॉलर को लगाएंगे तो यह कुर्ति हमने विद प्लाकेट बनाई है अगर आप फ्रंट की कटिंग सेम रहेगा और स्टीचिंग भी सेम रहेगा तो यहां पर हमारी सिलाई हो चुकी है और धागे को लॉक करके मैंने तोड़ दिया है तो यह हमारे इस तरह से कॉलर रेडी है और देखिए पोहत ही फिनिशिंग के साथ और गोलाई में यह कॉलर बैठी है अब यह ज जाएगा पर बहुत ज़रूरी बात यहां पर आपको यह उपर नीचे लग रहा है तो यहां पर यह जो शोल्डर किसी लाईए जैसे हम यह बराबर से रखेंगे शोल्डर किसी लाई आगे की तरफ आएगी ऐसा इसलिए होता है क्यूंकि प्रंट आम होल हमने बैक आम होल से केज कम रखा था क्यूंकि हमारी शरीर की रचना ही ऐसी होती है जिसके कारण हमें ऐसा कटिंग करते हैं और इससे हमारी कॉलर में जून नहीं आएगा पहनने के पाद तो यहां पर आप देख सकते हो फिटिंग भी हमारी ऐसी होगी एकदम बराबर से आम होल कर रखकर तो यहां पर मैंने बराबर से रखा है पहले आप स्लिव उसको जोड कर ले और फिर बराबर से रखके फिटिंग करे तो स्लिव जोडने का तरीका मिमें बताते हूं यह हमारे स्लिव से यहां पर आपको सेंटर नौच देना है स्लिव उसको तो यह जो स्लिव का सेंटर नौच यहां पर आपको दिख रहा है यह बराबर से जो शोल्डर की सिलाई है वहां पर रखना है ठीक है तो यह देखिए यहां पर यह शोल्डर की सिलाई है तो बराबर से सेंटर नौफ उसके उपर आना चाहिए पहले कोई भी आधा हिस्सा जोड कर ले सेंटर से सिलाई को है फिर बचा हुआ आधा इससे आप से लाई करके लिए खाय अनुसार मैंने यहां पर स्लिउस को जोड कर लिया उसके बाद जो डार्ट का मार्किंग किया था फ्रंट और पाक दोनों तरफ वह भी मैंने सिल के लिए और फिर उसके बाद मैंने साइड फिटेंग की सिलाई ल अच्छा लगा है तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजेगा मिलते हमारे अगले वीडियो में तब तक अपना खयाल रखना धन्यवाद